सासों की माला में जिसकी यादे है फिरोई मेरे तो शिर बाबा एक दूसरो न कोई सासों की माला में जिसकी यादे है फिरोई मेरे तो शिर बाबा एक दूसरो न कोई मेरे तो शिर बाबा एक दूसरो न कोई बाबा ही संसार मेरा दुनिया मेरी वो ही मेरे तो शिर बाबा एक दूसरो न कोई मेरे तो शिर बाबा एक दूसरो न कोई ओन शांति एक बाब को याद कर सच्ची कमाई करने वाले सभी हिम्मती हीरो पाठधारी आत्माओं को गौडले मौर्निंग मेरे तो शिर बाबा एक दूसरो न कोई ये पाठ पक्का हो तो तो क्या मिलेगा बेहत की स्कॉलर्शिप स्वर्ग की राजाई पवित्रता सुख शांति खुशी का वर्षा आदी आदी इस विनाशकाल में जो शिर बाबा के ही बनके रहते हैं जिनकी प्रीत सिर्फ एक बेहत के बाब से है वही आत्माई धन दौलत से संपूर्ण नई धर्नी पर कदम रखेंगी सूर्य वन्शी बनेंगी सबसे श्रेष्ट भाग्यवान आत्माई कौन है और इश्वरी लोटरी कैसे प्राप्त करें जानने के लिए सुनते हैं 25 सितंबर 2024 की साकार शिव वानी मीथे बच्चे बेहत की स्कॉलर्शिप लेनी हैं तो अभ्यास करो एक बाप के सिवाई और कोई भी याद न आए जैसे स्कूल में पढ़ाई पढ़ते हैं स्कॉलर्शिप लेनी हैं तो बार-बार प्रैक्टिस करनी पढ़ती है अभ्यास करना पढ़ता है पढ़ाई करनी पढ़ती है तो हमारी भी यह क्या है रूहानी पढ़ाई है तो इस रूहानी पढ़ाई के प्रैक्टिकल सबजेक्ट योग में, याद में, यदि हमें सिर्फ एक शिव बाबा ही याद रहें, तो हमें मिलेगी बेहत की स्कॉलर्शिप, मना सत्यूगी राजाई, तो हमें ज्ञान, यूग, धारणा, सेवा, सब में 100% मार्क्स शहिए, तब मिलेगी बेहत की स्कॉलर्शिप, हम गौड़ली स्टूडेंट्स को, प्रश्न है, बाब का बनने के बाद भी यदि खुशी नहीं रहती है, तो उसका कारण क्या है? खुशी का सागर हमें मिल गया, उसके बाद में भी यदि खुश नहीं रह पा रहे हम, क्या कारण है? उत्तर में बाबा कहते हैं, पहली बात, बुद्धी में पूरा ग्यान नहीं रहता, बुद्धी में ग्यान घूमी नीरा है, ग्यान का मनन चिंतन कर ही नीर है, तो फिर कैसे खुश रहेंगे, तो पहली बात, बुद्धी में पूरा ग्यान नहीं रहता, अधा धूरा ग्यान ह दूसरा बाप को यथार्त रीती याद नहीं करते याद न करने के कारण माया धोखा देती है इसलिए खुशी नहीं रहती मना ज्यान योग से कोई सरुकार ही नहीं है ज्यान योग में बिजी रहेंगे तभी तुमाया किनारा करेगी न लेकिन ग्यान भी नहीं है, योग भी नहीं है, तो माया धोका देती है, इसलिए खुशी नहीं रहती है तुम बच्चों की बुद्धी में नशा रहें, बाप हमें विश्व का मालिक बनाते हैं, तो सदा हुल्लास और खुशी रहें प्राप्तियां याद होंगी, तो फिर उल्लास में रहेंगे, उमांगुद्साह में रहेंगे, खुश रहेंगे बाप का जो वर्सा है, पवित्रता, सुख और शान्ती, इसमें फुल बनों तो खुशी रहेगी जब पवित्र होंगे, सुखी होंगे, शांती कानुभाव करेंगे, तब फुल खुशी रहेगी तो बाबा कहते हैं, खुशी नहीं रहने का कारण क्या है? कि बुद्धी में पूरा ज्यान नहीं है और बाबा को यथारत रीति याद नहीं करते बुद्धी में नशाने हैं, कि हम विश्व का मालिक बनने वाले हैं, क्या वर्सा मिलने वाला है, पवित्रता, सुक, शान्ती, खुशी का, ये सब कुछ याद नहीं रहेगा, तो फिर कैसे खुश रहेंगे, ओम शान्ती, ओम शान्ती का अर्थ तो बच्छों को अच्छे री बुद्धी याद करो, भगवान मना, आत्माओं का बाप हमको पढ़ाते हैं, ऐसे कभी सुना हैं, वा तो समझते हैं, श्री कृष्न पढ़ाते हैं, परंतु उनका तो नाम रूप है न, या तो पढ़ाने वाला है निराकार बाप, आत्मा सुनती हैं, और परमात्मा सुना आते हैं, या नई बात है न, विनाश तो होने का ही है न, एक है विनाशकाले विप्रीत बुद्धी, दोसरे हैं विनाशकाले प्रीत बुद्धी, इस विनाशकाल में भी भगवान को, बाबा को यथार्थ रीती नहीं जानते हैं, तो विप्रीत बुद्धी हैं, और जो ज आत्मा अभी भाग्यशाली है न Wuही ऐसे विनाशकाल में शान्त रह सकती है तो, बाबा कहते एक है, विनाशकाले विपरीत बुध्धी दूसरे है, विनाशकाले प्रीत बुध्धी आगे तुम भी कहते थे ईश्वर सर्वव्यापी है पत्थर भित्तर में है इन सब बातों को अच्छे रीती समझना है यह तो समझाया है आत्मा अभिनाशी है शरीर विनाशी है आत्मा कभी घरती बढ़ती नहीं वो है इतनी छोटी आत्मा इतनी छोटी आत्मा ही 84 जन्म ले पढ़ाते हैं तो जरूर मरतबा भी उँच मिलेगा आत्मा ही पढ़कर मरतबा पाती है आत्मा पढ़ती है तबी तो उँच पढ़ मिलता है आत्मा कोई देखी नहीं जाती अनुगाव करने की चीज है जानने की समझने की चीज है बहुत कोशिच करते हैं कि देखें आत्मा क ऐसे आती हैं, कहां से निकलती हैं, परन्तु मालूम नहीं पड़ता है, कैसे काज के डब्बे में बंद कर दिया, और देखो फिर भी नहीं समझ में आया, कि आत्मा कहां से निकल गई, तो मालूम नहीं पड़ता है, करके कोई देखे भी, तो भी समझ नहीं सकेंगे, यह तो तुम समझते हो, आत्मा ही शरीर में निवास करती है, आत्मा अलग है, जीव अलग है, आत्मा छोटी बड़ी नहीं होती है, जीव छोटे से बड़ा होता है, शरीर बढ़ता है न, और वन्स बढ़ते हैं, आत्मा ही पतित और पावन बनते हैं, आत्मा ही बाब को बुलाती है, हे पतित आत्माओं को पावन बनाने वाले बाबा आओ, यह भी समझाया है, सभी आत्माओं हैं, ब्राइट सीताइं, और वो है राम, ब्राइट गुरूम एक, एक शिव साजन, बागी सब सजन्या, तो वो लोग फिर सभी को brightgroom कह देते हैं, सभी को राम मानते हैं, सभी को भगवान मानते हैं, तो अब brightgroom सब में प्रवेश करे यदो हो नहीं सकता, या गुद्धी में उल्टा ग्यान होने के कारण ही नीचे गिरते आए हैं, क्योंकि बहुत गलानी करते, पाप करते, डेफ तो यह सब क्या है बाप की निम्दा है बच्चे कभी बाप की गलानी करेंगे क्या परंतु आजकल बिगड़ते हैं तो बाप को भी गाली देने लगते हैं यह तो है बेहत का बाप आत्मा ही बेहत के बाप की गलानी करती है कैसे गलानी करती है बाबा आप कच्छ मच्छा उत रानियों को भगाया यह किया माखन चुराया अब माखन आदी चुराने की उनको क्या दरकार पड़ी प्रिंस है वो क्यों माखन चुराएंगे कितने समोप्रधान बुद्धी बन पड़े हैं बाप कहते हैं मैं आकर तुम को पावन बनाने की बहुत सहज युक्ति बताता हू बाप ही पतित पावन सर्व शक्तिमान अथौरिटी है जैसे सादू संत आदी जो भी हैं उनको शास्त्रों की अथौरिटी कहते हैं शंकराचारे को भी वेदो शास्त्रों आदी की अथौरिटी कहेंगे उनका कितना भपका होता है देखो सादू सन्यासियों का कितना ताम ज्पांजाम है कितना भपका है शिवाचार्य का तो कोई भपका नहीं इनके साथ कोई पल्टन नहीं है एक सादू के पीछए देखो कितने फॉल्योर्स हैं और बाबा का तो कोई भापका नहीं है, कोई पल्टन नहीं है, सब बच्चे हैं ना बापके, यह तो बैठ सभी वेदो शास्त्रों का सार सुनाते हैं, अगर शिव बाबा भापका दिखाए, तो पहले इनका भी भापका चाहिए, सबसे पहले तो ब्रह्मा बाबा का भब का चाहिए क्योंकि उनमे ही आते हैं लेकिन बाबा देखो जब जाते थे मुंबई तो कहते थे और कोई भी स्टेशन पर लेने न आए बस एक दो भाई आ जाए बसो गया बहुत ज़्यादा पल्टन को भीट को लाने की जरुवत नहीं है तो पहले यदि बाबा कहते हैं भब का शीव बाबा दिखाए तो ब्रह्मा का भब का चाहिए परन तु नहीं बाब कहते हैं मैं तो तुम बच्चों का सर्विंट हूँ बाब इनमें प्रबेश कर बच्चों को समझाते हैं कि बच्चे तुम पतित बने हो, तुम पावन बन, फिर 84 जन्मों के बाद पतित बन गए हो, इनकी ही हिस्ट्री जोगरफी फिर से रिपीट होगी, इन्होंने ही 84 जन्म भोगे हैं, फिर उने ही सतोप्रधान बनने की युक्ती बताते हैं, बाफे सर्व शक्ती मा ब्रह्मा द्वारा सभी वेदो शास्त्रों का सार समझाते हैं, चित्रों में ब्रह्मा को शास्त्र दिखाते हैं, परन्तु वास्तों में शास्त्रों आदी की बात है नहीं, न बाबा के पास शास्त्र हैं, न इनके पास न तुम्हारे पास शास्त्र हैं, पुल टेक्स्ट हो कि सभी भक्ती मार्ग के शास्र हैं मैं कोई शास्र थोड़े ही सुनाता हूं मैं तो तुमको मुख से सुनाता हूं बाबा तो डायरेक्ट सुनाते हैं बाद में देखो भक्ती में शास्र बनाई गए हैं तुमको राजयोग सिखाता हूं जिसका फिर भक्ती मार्ग में नाम गीता रख दिया है मेरे पास वा तुम्हारे पास कोई गीता आदी है क्या यह तो सच्ची गीता है ना मुरली यह तो पढ़ाई है पढ़ाई में अध्याय श्लोक आदी थोड़े ही होते हैं मैं तुम बच्चों को पढ़ाता हूँ हो वहू कल्प कल्प ऐसे ही पढ़ाता रहूँगा कितनी सहज बात समझाता हूँ क्या है सहज बात अपने को आत्मा समझो यह शरीर तो मिल्टी हो जाता है मिल्टी की काया मिल्टी में मिल जाएगी आत्मा अभिनाशी है शरीर तो घड़ी घड़ी जलता रहता है देख रहे हैं नाभी, कैसे मौते हो रही हैं, कैसे शरीर सब धुआ धुआ हो रहे हैं, बहाया जा रहा है, जलाया जा रहा है, दफनाया जा रहा है, आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है, बाप कहते हैं, मैं तो एक ही बार आता हूँ, शिव रात्री मनाते भी हैं, वा इसलिए शिवरात्री कह देते हैं, द्वापर कल्यों की रात्री में मेरे को ढूनते हैं, कहते हैं सर्व व्यापी है, तो तेरे में भी है न, फिर धक्के क्यों खाते हो, मैं भी भगवान, तो भी भगवान, मुझ में भी भगवान, तुझ में भी भगवान, तुझ में भी भ जैसे देवता से आसुरी संप्रदाई के बन जाते हैं। देवताईं कभी शराब पीते हैं क्या? वही आत्माईं फिर गिरी हैं, तो शराब आधी पीने लग पड़ी हैं। देखो, मदिरा पान करने लग गए। बाप कहते हैं, अब इस पुरानी दुनिया का विनाश भी जरूर होना है। पुरानी दुनिया में हैं अनेग धर्म, नई दुनिया में हैं एक धर्म, एक से अनेग धर्म हुए हैं, फिर एक जरूर होना है। मनुष्य तो कह देते, कल योग में अभी 40,000 वर्ष पड़े हैं, इसको कहा जाता है घोर अंधियारा, अब तो सादु सन्यसी बोल रहे हैं, अब तो 40,000 साल नहीं पड़े हैं, अब इशारा दे रहे हैं, कि समय, बस अब क्या है, कयामत का समय आ गया, तो बाबा कहते हैं, वो 40,000 वर्ष जो समझते हैं, तो वो बात है घोर अंधियारा, ज्यान सूर्य प्रगटा, अज्यान अंधीर विनाश, मनुष्यों में बहुत अज्यान है, बाप ज्यान सूर्य ज्यान सागर आते हैं, तो तुम्हारा भक्ती मार्ग का अज्यान मिट जात तुम बाब को याद करते करते पवित्र बन जाते हो, खाद निकल जाती है, यह है योग अग्मी, योग अग्मी में बाबा कहते हैं सब खाद विकर्म भस्म हो जाते हैं, काम अग्मी काला बना देती है, योग अग्मी अर्था श्रिव बाबा की याद गुरा बनाती है, फेर अर्थ थोड़ी समझते हैं, बाप आकर अर्थ समझाते हैं, पहले पहले सत्युग में कितने सुन्दर हैं, आत्मा पवित्र सुन्दर है, तो शरीर भी पवित्र सुन्दर लेती हैं, वहां कितना धन्दौलत सब कुछ नया होता है, फिर धर्नी, नई धर्नी क्या होती है फिर पुरानी होती है महाँ पे धन्दौलत है नई धरनी फिर पुरानी होती है अब इस पुरानी दुनिया का विनाश जरूर होना है खोब तैयारियां हो रही है देख रहे हैं ना सब तरफ तैयारी भारत वासी इतना नहीं समझते हैं जितना वो समझते हैं कि हम अपने कुल का विनाश कर रहे हैं विदिश वाले तो समझते हैं ना यूरोप अमेरिका वाले हमने क्या-क्या समान तैयार कर रखा है इससे विनाश ही होगा कोई प्रेर रख है कहते हैं ना हम चाहते नहीं यह बनाना इन गौड गौड़ेस का राज्य था भारत ही प्राचीन था इस राजयोग से लक्षमी नरायन ऐसे बने थे वह राजयोग फिर बाप ही सिखला सकते हैं सन्यासी सिखला न सके आजकल कितनी ठगी लगी पड़ी है कितना जोट शलकपड ठगी है बाजार है पूरा बाहर में जाकर कहते हैं हम भारत का प्राचीन योग सिखलाते हैं और फिर कहते हैं अंडा खाओ, शराबादी भल पीओ, कुछ भी करो सब खाने पीने के छोट है, सब खा रहे हैं, पी रहे हैं क्या हाल है देखो अब वक कैसे राजियोग सिखला सकेंगे मनुष्य को देवता कैसे बनाएंगे बाप समझाते हैं आत्मा कितनी उच है फिर पुनरजन में लेते लेते सतो प्रधान से समो प्रधान बन जाती है अब तुम फिर से स्वर्ग की स्थापना कर रहे हो वहां दूसरा कोई धर्म होता ही नहीं अब बाप कहते हैं नर्क का विनाश तो जरूर होना है यहां तक जो आए हैं वो फिर स्वर्ग में जरूर जाएंगे शिव बाबा तक पहुँच गए तो अब स्वर्ग में जरूर जाएंगे शिव वाबा का थोड़ा भी ज्ञान सुना तो स्वर्ग में जाएंगे जरूर फिर जितना पढ़ेंगे बाप को याद करेंगे उतना उंचपद पाएंगे अभी विनाशकाल तो सबके लिए है सबके लिए विनाशकाल विनाशकाले प्रीत बुद्धी जो है सिवाए बाप के और कोई को याद नहीं करते हैं वहीं उंचपद पाते हैं इसको कहा जाता है बेहत की स्कॉलर्शिप इसमें तो race करनी चाहिए लिमिट्ट सीर्स है ना तो race होनी चाहिए बेहत की स्कॉलर्शिप के लिए यह है इश्वरी लौ्ट्री इश्वरी जोट्री और किसी के नहीं लगती है, हां, कैश भी कराना है यूबी धार्णावी, सेवा सब ज़रूरी है ज्यान तो हई जरूरी पढ़ाई है कोई बहुत प्रजा बनाते हैं, कोई कम प्रजा बनती हैं सर्विस से कहां सर्विस करें? म्यूजियम प्रदर्शनी आदी में धेल प्रजा बनती है इस समय तुम पढ़ रहे हो फिर सूरिवन्शी चंद्रवन्शी डाइनस्टी में चले जाएंगे यह है तुम ब्रामणों का कुल बाप ब्रामण कुल एडॉप्ट कर उन्हों को पढ़ाते हैं बाबा ने हमें एडॉप्ट किया हमें पढ़ा रहे हैं हम सभी ब्रामण पढ़ रहे हैं अच्छी रिती भगवान स्वयम हमें पढ़ा रहे हैं बाप कहते हैं, मैं एक कुल और दो डाइनेस्टी बनाता हूँ, एक कुल और दो डाइनेस्टी, ब्राम्मन कुल और सूरिवंशी और चंद्रवंशी, ये डाइनेस्टी, तो सूरिवंशी महराजा महरानी, चंद्रवंशी राजारानी, इन्हों को कहेंगे डबल सिर्ताज, फ द्वापर के राजाओं में उन डबल ताजवालों के मंदिर बनाकर उनको पूझते हैं देवी देवताओं की मूर्तियां रखते हैं अपने महलों में पूझते हैं पवित्र के आगे माथा टेखते हैं शतियुक में या बाते होती नहीं वह है ही पावन दुनिया, वहाँ पतित होते नहीं, उसको कहा जाता है सुकधाम, वाइसलेस वर्ड, इसको कहा जाता है विशस वर्ड, एक भी पावन नहीं, इस विकारी दुनिया में एक भी पावन नहीं, सन्यासी घरबार छोड भागते हैं, राजा गोपी चन का भी मिसाल है ना देखो सब कुछ राज पाठ होते वे भी सब को छोड़ दिया तुम जानते हो कोई भी मनुष्य एक दो को गती सदगती दे नहीं सकते हैं सर्व का सदगती दाता मैं ही हूं मैं आकर सब को पावन बनाता हूं एक तो पवित्र बन शांती धाम चले जाएंगे और दूसर पवित्र बन सुख धाम में जाएंगे यह अपवित्र दुख धाम सत्यूग में बिमारियादी कुछ भी होती नहीं अभी तो देखी रहे हैं तरह तरह की बिमारिया हैं तुम उस सुख धाम के मालिक थे फिर रावन राज्य में दुख धाम के मालिक बने हो बाप कहते हैं पल्प कल्प तुम मेरी श्रीमत पर स्वर्ग स्थापन करते हो, नई दुनिया का राज्ये लेते हो, फिर पतित नर्खवासी बनते हो, देवताई ही फिर विकारी बन जाते हैं, वाम मार्ग में गिरते हैं. हम ही देवी देवता देखो कैसे विकारी बन गए, वाम मार्ग में चले गए, उल्टे रस्ते चले गए, गिर गए. मीठे मीठे बच्चों को बाप ने आकर परिचे दिया है, कि मैं एक ही बार पुरुषोत्तम संगम युग पर आता हूं, मैं युगे युगे तो आता ही नहीं हूं, पल्प के संगम युगे आता हूं, ना कि युगे युगे, हर युग में नहीं आते हैं, पल्प में एक संगम युग पर आते हैं पल्यूग और सत्यूग के संगम पर पल्प के संगम पर क्यों आता हूं क्योंकि नर्ग को स्वर्ग बनाता हूं हर 5000 वर्ष बाद आता हूं पई बच्चे लिखते हैं बाबा हमको खुशी नहीं रहती है उल्लास नहीं रहता है बच्चे लिखते हैं बाब, हम उदास हैं, उमगुलास मिनें ये खुश नहीं हैं, अरे, बाब तुम को विश्व का मालिक बनाते हैं, ऐसे बाब को याद कर, तुम को खुशी नहीं रहती हैं। भगवान के बच्चे हम खुश नहीं होंगे, तो और कौन होंगी? बाबा कहते हैं तुम पूरा याद नहीं करते हो तब खुशी नहीं फैरती है पती को याद करते हैं जो पतित बनाते हैं और बाप जो डबल सिर्टाज बनाते हैं उनको याद करके खुशी नहीं होती है लौकिक साजन को याद करके खुशी होती है जबकि वो गिराते हैं पतित बनाते हैं और शिव साजन हमें डबल सिर्टाज बनाते हैं तो उनकी याद से हम खुश क्यों नहीं होते हैं अब जवाब दो बाबा को सब बाब के बच्चे बने हो फिर भी कहते हो खुशी ने खुशी के सागर के संतान है हम सब सिर्फ डुपकी मार के निकल जाते हैं बाबा कहते हैं ने समाई रहना है तब खुश होंगे तब खुश रहेंगे पूरा ज्यान बुद्धी में नहीं है याद नहीं करते हो इसलिए माया धोखा देती है बच्चों को कितना अच्छी रीती समझाते हैं कल्प कल्प समझाते हैं आत्माई जो पत्थर बुद्धी बन पड़ी हैं उनको पारज बुद्धी बनाता हूं नौलिश फुल बाप ही आकर नौलिश देते हैं वह हर बात में फुल है बाबा हर बात में फुल है प्योरिटी में फुल प्यार में फुल ग्यान का सागर सुख का सागर प्यार का सागर है न ऐसे बाप से तुमको यह वर्षा मिलता है ऐसा बनने के लिए ही तुम आते हो बाबा सागर और हम दो भून में ही त्रिप्थ हो जाते हैं तो बाबा कहते हैं कि ऐसे बाप से तुम खोय वर्षा मिलता है ऐसा बनने के लिए ही तुम आते हो बाकी वह सक्संगादी तो सब हैं भक्ती मार्ग के उनमें एम आपजेक्ट कुछ भी है नहीं इसको तो गीता पा आठशाला नहीं होती दीता से नरसे नारायन बनते हो जरूर बाप ही बनाएंगे ना मनुष्य मनुष्य को देवता बना न सकें बाप बार बार बच्चों को समझाते हैं बच्चे अपने को आत्मा समझो तुम कोई देह थोड़ी हो बाबा याद दिलाते हैं तुम आत्मा नहीं हूँ आत्मा कहती है मैं एक देह छोड दूसरी लेती हूँ आत्मा कहती है कि मैं एक शरीर छोड दूसरा लेती हूँ अच्छा। इठे सिखी लदे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शु पावन बन कर पावन बनाने की सेवा करनी है। इतनी अथोरिटी होने के बाद में भी इतना निरहंकारी। प्रैक्टिकल लाइफ में क्या हम बापसमान ऐसे बन सकते हैं। दूसरा पॉइंट है विनाशकाल के समय इश्वरी लोटरी लेने के लिए प्रीत बुद्धी बन याद में रहने वद्धैवी गुणों को धारन करने की रेस करने हैं। वर्दान हैं शुद्ध संकल्पों के घेराव द्वारा सेफ्टी का अनुभव करने और कराने वाले शक्तिशाली आत्मा भव। शुद्ध संकल्पों के घेराव द्वारा सेफ्टी का अनुभव करने और कराने वाले शक्तिशाली आत्मा भव। बाप दादा समझाते हैं शक्तिशाली आत्मा वह है जो दृता की शक्ती द्वारा सेकेंड से भी कम समय में व्यर्थ को समाप्त कर दे। कौन है शक्तिशाली आत्मा जो दृता की शक्ती द्वारा सेकेंड से भी कम समय में व्यर्थ को समाप्त कर दे। शुद्ध संकल्प की शक्ती को पहचानो एक शुद्ध वह शक्तिशाली संकल्प बहुत कमाल कर सकता है। योगियों का बाबा के बच्चों का एक शुद्ध संकल्प श्रेष्ट संकल्प कितना कमाल कर सकता है बाबा ये बता रहे हैं सिर्फ कोई भी दृड़ संकल्प करो तो दृड़ता सफलता को लाएगी संकल्प दृड़ होगा तो सफलता निश्यत है सब के लिए शुद्ध संकल्पों का बंधन घेराव ऐसा बांधो, जो कोई थोड़ा कमजोर भी हो, उनके लिए भी यह घेराव एक छत्रचाया बन जाए, सेफ्टी का साधन वकिला बन जाए, किसी के लिए एक शुद्ध श्रेष्ट संकल्प करो, कोई कमजोर आत्मा है, बा अनभव कराओ की उस आत्मा में भी बल भर जाए, तो हमारे संकल्प दिखो, सभी की सेफ्टी का साधन है, किला है, स्लोगन, सबसे श्रेष्ट भाग्य उनका है, जिने डाइरेक्ट भगवान द्वारा पालना पढ़ाई, और श्रेष्ट जीवन की श्रीमत मिलती है, बाप द्वारा पालना पढ़ाई, और श्रेष्ट जीवन की श्रीमत मिलती है, तो ये थी आज की मुर्ली, कौन है हम, हम कौन हैं, क्या याद रखेंगे, पहली बात, बेहत की स्कॉलर्शिप प्राप्त करने वाले गौड्ली स्टुडेंट्स, दूसरी बात, मिनाशकाले प्रीत बुद्धिवान आत्माएं, मिनाशकाल में हमारी बुद्धी किसकी तरफ है, हमारी प्रीत किस से है, बाबा से, ऐसी आत्माएं हैं हम, तीसरा पोइंट, बाप समान निरहंकारी बच्चे, कौन हैं हम, बाप समान निरहंकारी बच्चे, चौथा पोइंट, शुद्ध, द् पिड़ श्रेष्ट संकल्प धारी और पांचमी बाद डाइरेक्ट भगवान द्वारा पालना प्राक्त करने वाले हम श्रेष्ट ब्राम्हन हैं। तो सदा याद रहे मेरे तो एक शिव बावा दूसरों न पोई। ओम शंती। एक उसी से दिर का रिष्टा एक उसी से नाता है। इन लोगों सिवा शिव के और नजर नाता है। मात पिता शिक्षक सद गुरु बंदो सखात गुवों थी। मेरे तो शिव बावा एक दूसरों न पोई। मेरे तो शिव बावा एक दूसरों न पोई। आ, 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 आ जब से उसको जाना है, ऐसा मिला खजाना है, आकर अपना मीत सुहाना, मन को मिला ठिकाना है उसी को पाने की खातिर थी, उसी को पाने की खातिर थी, युगों से उखियों रोही, मेरे तुशिव बाबा, एक दूसरो रोना होु। मेरे तुशिव बाबा, एक दूसरो रोना होु।